Hello friends, स्वागत है हमारे YouTube channel study together with Vikas में। फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी हम आरआरबी इलाहाबाद की साइट पर हैं और यहाँ पर RRB NTPC ने एक अपना हेल्प डेस्क जारी किया गया है। उसकी लिंक यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि देखिए 25 तारीख को, 25 सितंबर को यहाँ पर एक आपके सामने लिंक एक्टिवेट की गई है, C E N number zero one. Okay, अब हम चलते हैं इस लिंक पर, अब देखते हैं यहाँ पर हमें क्या क्या इन्फॉर्मेशन और दी गई है। देखिए, जैसे मैंने लिंक पर क्लिक किया तो हम यहाँ पर आ चुके हैं RRB railway recruitment board post your query. और अब हमने यहाँ पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर हमारे सामने, देखिए अब हम देखेंगे वन बाय वन हमारे सामने क्या क्या क्वेरीज रेलवे सॉल्व करेगा। तो हम देखेंगे my photo signature seems to be not invalid, okay, why my application has been rejected. इसका आरआरबी द्वारा क्या जवाब दिया गया है। देखिए, rejection of application due to invalid photo, invalid signature as it is not as per the specification mention. RRB ने इस पर इसका क्या जवाब दिया है कि एप्लीकेशन स्पेसिफिकेशन के द्वारा आपकी या तो यहाँ पर इनवैलिड फोटो है या फिर इनवैलिड सिग्नेचर, इसके वजह से आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट किया गया है। ओके, अब देखिए वन बाय वन हम सारी क्वेरीज अपनी सॉल्व आउट करेंगे और देखते हैं सेकंड क्वेरी हमारे पास क्या है। Why my application is rejected due to duplication. तो इसका आरआरबी ने क्या जवाब दिया है अब देखते हैं। Multiple application applied by the same candidate और इन सेम एरिया और डिफरेंट आरआरबी is rejected. मतलब अगर एक ही कैंडिडेट ने दो आरआरबी से फॉर्म फिल किया है तो उसका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, और अगर एक ही पर्सन सेम आरआरबी से दो बार अप्लाई करता है, ठीक है, तो इस केस में भी उसका फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। ओके, अब हम चलते हैं अपने थर्ड क्वेरी पर। देखिए यहाँ पर देखिए आप, is there any provision to modify reupload valid photo for my application. Third वाले जो हमारा क्वेरी है इसका क्या आंसर दिया रेलवे ने, there is no provision, there is no provision for re-upload as per the para 15.2 CEN 01. According to para 15.2 इन्होंने कहा है कि there is no provision, हमारे पास इसका कोई प्रोविजन नहीं रहेगा री-अपलोड करने के लिए। ओके, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा थर्ड पॉइंट यहाँ कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेरी पर, फोर्थ वाली। देखिए, when will the admit card be available for download. Query में हमें आंसर मिलेगा कि एडमिट कार्ड हमारे कब से डाउनलोड कर दिए जाएंगे। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं admit card will be available for download well before CBT in website as per respective RRBs. Okay, मतलब हमारे एग्जाम के दस दिन पहले आरआरबी एडमिट कार्ड जारी करेगा, जो कि हम डाउनलोड करके पता कर सकते हैं कि हमारा किस जगह पर हमारा एग्जाम होगा। ओके, तो ये चीज़ हमारे आरआरबी एग्जाम होने के 10 दिन पहले जारी करेगा, और ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें कहाँ पर मिलेगी, उसकी वेबसाइट पर। ओके, जैसे समझ लो आपने अजमेर जोन से अप्लाई किया तो आपको अजमेर जोन के आरआरबी पर ही आपको उसकी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। अब हम चलते हैं अपने फिफ्थ क्वेरी पर।
When will the CBT be schedule, हमारे सीबीटी कब शेड्यूल किए जाएंगे? तो देखिए, update regarding the CBT will be intimated through website as of respective RRBs. उन्होंने कहा है कि सीबीटी हमारे जब भी स्टार्ट होंगे तो उसकी हमारी ऑफिशियल रिस्पेक्टिव वेबसाइट्स पर ही हमें सारी इंफॉर्मेशन दी जाएगी। इसी तरीके से अब हम चलते हैं अपने सिक्स्थ क्वेरी पर। What should I do if there is a lot of delay in accessing the page? Okay, अगर हमें पेज एक्सेस करने में ज़्यादा टाइम लगता है तो हमें क्या करना चाहिए, या फिर हमारे लिए इसका क्या प्रावधान है जो आरआरबी ने हमें दिया है। Speed for online application of internet is based on various factor. हमारे मतलब जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसका स्टेटस देखने के लिए कई सारे फैक्टर्स हो सकते हैं जिसकी वजह से हम अपना फॉर्म नहीं देख पा रहे हैं। एक तो हमारा इंटरनेट स्पीड हो सकता है और large number of applicants trying to view the application at the same time. मतलब अगर बहुत ज़्यादा कैंडिडेट एक ही टाइम पर पेज को एक्सेस करने की कोशिश करेंगे तो हमारा पेज वहां से अपलोड नहीं हो पाएगा और हमें अपने एप्लीकेशन के बारे में पता नहीं चल पाएगा। Okay, therefore if you are not able to get the page for registration immediately please retry after a gap of 15 minutes. अगर हमारा पेज लोड नहीं हो रहा है तो हमें 15 मिनट बाद दोबारा पेज को लोड करके देखना है। फ्रेंड्स, तो ये हमारे यहाँ पर पॉइंट नंबर सिक्स के लिए ये हमारी गाइडलाइंस आरआरबी द्वारा जारी की गई हैं। और देखिए अब जो हमारा है पॉइंट सेवन, तो उसमें देखते हैं हम कि हमें आरआरबी क्या कह रहा है। अब देखिए, what details should I provide while writing for the problem, मतलब अगर हमारे फॉर्म में कोई प्रॉब्लम आती है तो हमें क्या क्या चीजें प्रोवाइड करनी होगी। अब देखिए यहाँ पर क्या क्या दिया गया है। Please do not forget to provide the following details. हमें इन चीजों को ध्यान में रखते हुए ही आगे बढ़ना है। देखिए, रजिस्ट्रेशन नंबर और registered email ID as entered in the application. Okay, application form भरते टाइम आपने जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी दी थी वही आपको यहाँ पर मेंशन करना है। और in case of application failure in any error message we will we would like to have the specific error message. Okay, यहाँ पर कोई ऐसी एरर मैसेज बता देगा वो। और additionally you may provide the details including the operating system. और आपको हो सकता है कि अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में भी वहां पर एक्सप्लेन करना पड़े कि आप विंडो एक्सपी, विस्टा, लाइनक्स कौन सा यूज कर रहे हैं। ओके, और आपको यहाँ पर इंटरनेट ब्राउजर के बारे में भी एक्सप्लेन करना पड़ सकता है। फ्रेंड्स, अगर आपकी इन क्वेरी में से कोई भी क्वेरी मैच नहीं करती है तो आरआरबी ने एक और पॉइंट आपके सामने यहाँ पर दिया है। देखिए, उसमें आपको उस केस में आपको क्या करना है कि अदर्स पर क्लिक करना है। जैसे ही आप अदर्स पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वाला पेज खुलकर आएगा और अब आप यहाँ पर देखेंगे कि आपको क्या क्या यहाँ पर फिल करना है। देखिए, अदर्स में जैसे आपने अदर्स पर क्लिक किया तो ये ऑलरेडी फिल्ड है। आरआरबी जोन, यहाँ पर आपको क्या करना है, जोन सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप जोन सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपको किस जोन से आपने अप्लाई किया है। ओके, इसके बाद देखिए ईमेल आईडी, तो यहाँ पर आपको ईमेल आईडी यहाँ पर अपने जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरते टाइम दी थी आपको यहाँ पर मेंशन करना है। और रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन मेंशन करना है, नेम मेंशन करना है और mail content should be in English language. आपको का आंसर चाहिए हो आपको वो क्वेरी इंग्लिश में ही लिखना पड़ेगा। ओके, और इसके बाद फिर आपको क्या करना है कि यहाँ पर सबमिट बटन पर क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स आपने यहाँ पर देखा कि हमें आरआरबी ने हेल्प डेस्क में कई सारे लिंक प्रोवाइड किए हैं कि जिस स्टूडेंट की जो भी प्रॉब्लम हो वो इस पर क्लिक करे और अपनी प्रॉब्लम को वहां पर मेंशन करे, या फिर हेल्प डेस्क में उन्होंने गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए सारी चीज़ें आपको वहां पर उसके सॉल्यूशन भी बताए हैं। तो फ्रेंड्स आई होप ये, ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल प्रूव होगी। और फ्रेंड्स ऐसी वीडियो आगे आपको लेना हो तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।